Barometer एक डिवाइस होती है जिससे हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर नाप सकते हैं। तो किस तरीके से नापते हैं, देखो हमारे पास कुछ ऐसा सेटअप होता है, इसमें आप पूरा फ्लूइड भर दो, इसमें भी फ्लूइड है और इसको इस तरीके से रखना है। तो हमें ध्यान रखना होता है कि इसके अंदर यहाँ पे कोई भी एयर ना हो, पूरे में फ्लूइड होना चाहिए। फिर इसको आप इस तरीके से उल्टा कर देते हो और ऐसे उठा देते हो, है ना। तो ये बन जाता है हमारे पास बैरोमीटर का सेटअप। अब देखो इसमें कैलकुलेशंस किस तरीके से कर सकते हो। तो आइडियल केस में हमने किया ये था, लेकिन होता क्या है यहाँ पर ये जो फ्लूइड है ना जो ऊपर उठा हुआ है, कौन सा वाला, ये वाला फ्लूइड, इसके ऊपर नीचे लग रही है इस तरीके से ग्रेविटी का फोर्स, ऑलराइट। तो ये नीचे आना चाहता है, लेकिन इसको नीचे आने से रोक कौन रहा है? यहाँ पर देखो हमारे पास एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पर इसके ऊपर फोर्स लगाता है, तो यहाँ पर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। तो यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, यहाँ पर एक्चुअली हमारे पास फ्लूइड का कुछ प्रेशर होगा। यहाँ से जब हम नीचे आते हैं तो प्रेशर बढ़ता है, तो या फिर मैं इसका उल्टा भी बोल सकता हूँ, यहाँ से जब मैं ऊपर जाता हूँ तो प्रेशर कम होता है, लेकिन प्रेशर की वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती। तो एक टाइम आता है उसके बाद प्रेशर की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है, उसके ऊपर हमारे पास फ्लूइड नहीं हो सकता। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, एक्चुअली इस ट्यूब की लेंथ बहुत ज़्यादा ऊपर तक रखनी होगी। तो अगर मैं इसको बहुत बड़ी ट्यूब बना दूँ, फाइनली मेरे पास कुछ इस तरह की चीज़ आ जाती है। यहाँ पर हमारे पास है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यहाँ पर है लेट से पी ए टी एम। तो इस पॉइंट पर भी जो हमारे पास प्रेशर होता है ये होता है कितना, पी ए टी एम। फिर उसके बाद क्योंकि ये पूरा का पूरा एक कनेक्टेड फ्लूइड है, इसी के सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पर यहाँ पर भी जो हमारे पास प्रेशर होगा वो होगा P A T M. Alright, अभी इस वाले को मैं हटा सकता हूँ यहाँ से, हमें इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब देखो यहाँ से अगर मैं एच हाइट ऊपर जाता हूँ, this is height H, okay, इस पॉइंट का प्रेशर कितना होगा? एक्चुअली यहाँ पर वैक्यूम होता है ना, तो दिस इज वैक्यूम लिख देते हैं हम यहाँ पे, दिस इज वैक्यूम. इसका मतलब pressure is equal to zero. देखो यहाँ पे हमारे पास प्रेशर है पी ए टी एम, यहाँ से अगर मैं नीचे आया हूँ, इसका प्रेशर था ज़ीरो प्लस रो जी एच, उसकी वैल्यू पी ए टी एम के बराबर हो जाएगी। तो हमारे पास जो इक्वेशन आ जाती है वो आ जाती है P is equal to zero plus rho G H is equal to P A T M. इस तरीके से हम पता कर सकते हैं। अब देखो ग्रेविटी की वैल्यू तो कांस्टेंट है, अगर हमारे पास जो लिक्विड है उसकी डेंसिटी मैं बढ़ाता हूँ तो मुझे जो हाइट की वैल्यू आती है वो कम आती है। इसीलिए हम यहाँ पर एक्चुअली सबसे डेंस लिक्विड जो हमारे पास अवेलेबल है हम उसका यूज़ करते हैं। तो मैक्सिमम डेंसिटी जो हमारे पास है वो कितनी है, one three six zero zero kilogram per metre cube.
किसकी है? मर्करी की। तो उससे हमारे पास कुछ हाइट आ जाती है, क्योंकि हमारे पास एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू भी यूजुअली फिक्स्ड ही रहती है। हमारे पास इस तरीके से कुछ हाइट आ जाती है। देखो यहाँ पर हम कैलकुलेशन कर सकते हैं, P A T M is equal to density of mercury which is H G times G into H. अब एक्सपेरिमेंट करोगे आप मर्करी के साथ में तो ये जो हाइट आ जाती है वो आ जाती है 76 सेंटीमीटर या फिर 760 मिलीमीटर। डेंसिटी ऑफ मर्करी होती है 13600, ग्रेविटी की वैल्यू होती है 9.81 और जो हमारे पास हाइट आती है वो होती है 0.76। ये एक्सपेरिमेंटली हमें पता करते हैं। यहाँ से हमारे पास जो इसकी वैल्यू आती है वो आती है अप्रॉक्सीमेटली 1.013 into ten raise to power five. सारी की सारी हमने जो वैल्यूज़ रखी हैं वो एसआई यूनिट में रखी हैं, तो हमारे पास यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो आएगी पास्कल या फिर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अभी वैल्यू काफ़ी बड़ी है, ten raise to power five की टर्म्स में आ रही है। तो ये जो ten raise to power five pascal है ना, इसको भी हमने एक नई यूनिट बना दिया है। देखो इस पूरे को आप बोल सकते हो this is equal to one point zero one bar. तो यहाँ से हमें पता चलता है one bar is equal to ten raise to power five pascal. इस तरीके से हम प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नाप सकते हैं। अच्छा, हमने मेजर क्या किया इस एक्सपेरिमेंट में? हमने तो ये हाइट मेजर करी थी। तो यूजुअली ऐसा भी बोल दिया जाता है atmospheric pressure is 76 centimetre of mercury, है ना। आप इस तरीके से भी बोल सकते हो, P A T M is equal to 76 C M of H G, इस तरीके से भी बोल सकते हो। या फिर आप इसको यह बोल सकते हो 760 M M of H G. अब इसको पढ़ के भी हमें पता चल जाता है भाई इतने M M of H G, तो ये M M of H G और ये C M of H G ये भी प्रेशर की ही एक्चुअली यूनिट बन जाते हैं। इनफैक्ट ये जो M M of H G है इसको बोला भी जाता है वन टॉर, तो this is equal to seven sixty torr. यहाँ पर वन टॉर की वैल्यू कितनी आ जाती है? One torr is equal to one M M of H G. तो यहाँ पे अब आप रो जी एच लगाओ, है ना। रो जी एच के फॉर्मूले में एच की वैल्यू अगर आप वन मिलीमीटर रख दोगे तो एटमो, जो हमारे पास वन टॉर की वैल्यू आ जाती है one millimetre of H G, उसकी वैल्यू आ जाती है अप्रॉक्सीमेटली 133.3 पास्कल। कई बार आपसे इस तरीके से भी कैलकुलेशन हमें करनी पड़ सकती है, हमें बस याद रखना है। barometer के केस में अगर हमारे पास ये जो फ्लूइड हमने यूज़ किया है उसको अलग ले ले, जैसे कि शायद पास्कल ने मर्क्यूरी की जगह फ्रेंच वाइन को यूज़ किया था, तो उस केस में डेंसिटी ऑफ फ्लूइड अलग होगी। अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो उतना ही रहता है, अगर आप इसकी वैल्यू बदलोगे ग्रेविटी भी उतनी रहती है, तो हमारे पास हाइट की वैल्यू अलग अलग आ सकती है। इस पर बेस्ड सवाल भी पूछे जा सकते हैं। फिर और एक चीज़, अगर मैं ट्यूब यहाँ पे कितनी भी बड़ी लूँ, हमारे पास ये वाली हाइट जो है हमेशा 76 सेंटीमीटर आ जाएगी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के केस में।
ऊपर वाली हाइट कितनी होती है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना, वो इतना सा भी हो सकता है या इतना लंबा कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे अगर वैक्यूम है तो इसका प्रेशर ज़ीरो रहेगा, प्रेशर ज़ीरो है वहाँ से नीचे आते हैं तो प्रेशर की वैल्यू कितनी होती है, zero plus rho g H, और सेम लेवल पे आते हो तो वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर आ जाता है। इक्वेशन हमारे पास यही रहने वाली है। कुछ केसेस में ऐसा भी बोल देंगे यहाँ पे अच्छा वैक्यूम कम्प्लीटली वैक्यूम नहीं था, उसका थोड़ा सा प्रेशर दे देंगे, तो फिर आपको यहाँ पर इस तरीके से कैलकुलेशंस करनी पड़ सकती हैं। If the mercury in the barometer is replaced by water, what will be the resulting height of the water column? बहुत ही अच्छा सवाल है। हमारे पास barometer है, इसमें मर्करी की जगह इस बार पानी भर दिया गया है, तो आपको बताना है इसकी हाइट ये वाली एच कितनी आने वाली है। हमें कुछ डेटा दिया हुआ है। बहुत ही अच्छा सवाल है। यहाँ पर और यहाँ पर प्रेशर को आपको सेम रखना है। यहाँ पर होगा पी ए टी एम, यहाँ पर प्रेशर कितना होगा, यहाँ पे होता है वैक्यूम, तो इसका प्रेशर है zero, zero plus rho g H is equal to P A T M. Video को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कैसे आया देखो, हम दो पॉइंट मान लेते हैं, let's say this is point number A, this is point number B. तो हम लिख सकते हैं pressure at A is equal to pressure at B, क्योंकि सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे है in a connected fluid. Pressure at A की वैल्यू कितनी है, पी ए टी एम, और प्रेशर एट बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, इफ दिस इज वैक्यूम तो यहाँ का प्रेशर हो जाता है zero, zero plus rho g H, तो this will be equal to zero plus rho g H. यहाँ से हाइट एच की वैल्यू आ जाती है P A T M upon g rho. अब देखो इसको सॉल्व करने का एक और तरीका हो जाएगा। अब या तो आप पी एटमॉस्फेरिक को लिखो one point zero one into ten raise to power five pascal और उसके बाद ये वैल्यूज़ रखो, या फिर यहाँ पे आप लिख सकते हो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को हम जानते हैं उसकी वैल्यू क्या थी, 76 सेंटीमीटर ऑफ एच जी। तो यहाँ पर इसको मैं लिख दूंगा rho mercury into g into height कितनी आई थी, point seven six metre divided by rho of water into g. यहाँ पर जी से जी इस तरीके से कट जाता है। अब देखो ये क्या है, density of mercury upon density of water, ये हमें पता है, ये हो जाएगी रिलेटिव डेंसिटी ऑफ मर्क्यूरी। इसकी वैल्यू वैसे होती है thirteen point six multiplied by zero point seven six और ये वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली आ जाती है ten point three metre and option number B is our correct answer. Feel करने की कोशिश करते हैं, मर्करी होता है तो ये वाली जो हाइट की वैल्यू आई थी वो आ जाती है अप्रॉक्सीमेटली पॉइंट सेवन सिक्स मीटर। तो अगर मैं ऊपर नीचे और ये पूरे के पूरे सेटअप को मानूँ तो मान लो वन मीटर के अंदर हमारा अपैरेटस इतना बड़ा कुछ अपैरेटस बन जाता है। लेकिन अगर मैं इसकी जगह वाटर का यूज़ करूँ तो आता है टेन पॉइंट थ्री मीटर। गेस करने की कोशिश करो, हमारी जो सीलिंग की हाइट होती है अप्रॉक्सीमेटली ग्यारह बारह फीट के आसपास होती है और ये आ जाता है फीट में थर्टी थ्री फीट के आसपास, यानी तीन मंजिला ऊंचा आपको इस तरीके से barometer बनाना पड़ेगा। And that is exactly why हम इसमें पानी का यूज़ नहीं करते हैं, मर्करी का यूज़ करते हैं।
An open glass tube is immersed in mercury in such a way that a length of 8 centimeter extends above the mercury level. The open end of the tube is then closed and sealed with the tube is raised vertically up by additional 46 centimeter. What will be the length of air column above the mercury in the tube now? तो हमारे पास इनिशियली कुछ ऐसा सेटअप था और उसके बाद इसको ऊपर खींच दिया गया है। कितना ऊपर इसको खींचा हमने, इसको एडिशनली खींच दिया है यहाँ से यहाँ तक, दिस इज 46 सेंटीमीटर। तो अब क्या होगा, यहाँ से मर्करी का ऊपर कुछ लेवल आ गया है। What will be the length of air column above the mercury in the tube now? तो हमें ये वाली लेंथ पूछी हुई है और ये वाली लेंथ को लेट से इसकी वैल्यू हम एक्स मान लेते हैं। तो इसको किस तरीके से अप्रोच करना है, देखो यहाँ पर इस केस में क्या होगा, अभी बाहर जो प्रेशर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर था वही यहाँ पर देखो कनेक्टेड फ्लूइड है, तो इस टाइम पे गैस का भी प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर था। फिर इसको हमने ऊपर उठा दिया, तो अब देखो इस पॉइंट का इस पॉइंट का प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर है। यहाँ पर ऊपर जाओगे तो एक्चुअली इसका प्रेशर भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम है, लेकिन वैक्यूम के बराबर नहीं है क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी हमारे पास कुछ गैस थी। तो यहाँ पर बेसिकली अब गैस इक्वेशंस का यूज़ होने वाला है हमारे पास। गैस इक्वेशन क्या होती है, P V is equal to N R T. यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा नहीं है, लेकिन इसमें हमें अज्यूम करना है कि टेम्परेचर की वैल्यू कांस्टेंट है और इसमें जो ट्रैप्ड गैस है उसके नंबर ऑफ मोल्स जितने भी हैं वो भी कांस्टेंट थे। तो बेसिकली पी वी की वैल्यू कांस्टेंट रहने वाली है। हमें क्या करना है, पी वन वी वन की वैल्यू इक्वेट कर देनी है पी टू वी टू के बराबर, पी टू वी टू के बराबर। अब यहाँ पर जो प्रेशर है उसको आप एक्चुअली यूनिट यूज़ करोगे कौन सी, मिलीमीटर या फिर सेंटीमीटर ऑफ मर्करी, उसमें काम करोगे तो आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। जैसे यहाँ पर if this was stage one, pressure of one की वैल्यू कितनी हो जाती है 76, या फिर इसको 760 टॉर मैं बोल देता हूँ, torr 760 millimetre of mercury के बराबर प्रेशर था। वॉल्यूम की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर देखो इसकी ओरिजिनल लेंथ हमें ये दी हुई है 8 सेंटीमीटर, तो हो जाता है 8 C M into area A is equal to pressure at two. यहाँ पर प्रेशर कितना है वो मुझे अभी नहीं पता, ठीक है, तो उसकी वैल्यू मैं लिख दूंगा लेट से पी टू। अब इसका वॉल्यूम कितना हो चुका है, देखो यहाँ पर ये वाली लेंथ है एक्स और इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया अभी भी ए है, तो वॉल्यूम हो जाएगा एक्स टाइम्स ए। यहाँ पर एरिया से एरिया इस तरीके से कैंसिल आउट हो जाएगा। अच्छा, पी टू की वैल्यू मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पर जो पी टू है वो एक्चुअली यहाँ पर जो प्रेशर है इस जगह पर प्रेशर कितना है 760 टॉर या फिर 76 मिलीमीटर सेंटीमीटर ऑफ एच जी। यहाँ से मैं थोड़ा सा ऊपर आया हूँ, कितना ऊपर आया हूँ वो भी कुछ मर्करी है तो उसको भी मैं सेंटीमीटर ऑफ एच जी की टर्म्स में ही लिख पाऊँगा। अब वही आपको करना है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। कैसे आया? पहली बात तो हमें यहाँ पर चीज़ें लिखनी पड़ेंगी कि x हमने जो अज्यूम किया है वो सेंटीमीटर में अज्यूम किया था, this is in centimetre. Alright, देखो यहाँ पर हमारे पास वन था, this was one and this is two. P two की वैल्यू क्या लिख सकते हैं हम? पी टू की वैल्यू हो जाएगी P naught minus rho G H. यहाँ पर पी नॉट था तो यहाँ पर भी पी नॉट होगा माइनस रो जी एच, क्योंकि इस बार हम ऊपर जा रहे हैं, नीचे जाते हैं तो प्रेशर बढ़ता है, ऊपर जाते हैं तो कम होता है। तो ये है हमारे पास हाइट एच। ऑलराइट, अच्छा पहले हमारे पास हाइट थी एट सेंटीमीटर, फिर फोर्टी सिक्स ऊपर खींच दिया, तो मैं लिख सकता हूँ eight plus forty six is equal to x plus h. तो यहाँ से हमारे पास एक और इक्वेशन आती है, eight plus forty six is equal to x plus h. Alright, तो यहाँ से हमारे पास जो एच की वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है fifty four minus x. P two की वैल्यू हो जाएगी, देखो P two is equal to, अब देखो अगेन पी नॉट को मैं लिखूंगा टॉर में, तो टॉर के हिसाब से वो वाली वैल्यू कितनी आ जाती है seven sixty torr minus fifty four minus x centimetre of mercury, है ना, इतने सेंटीमीटर ऑफ मर्करी हमने रिड्यूस किया है। इसको टॉर में कन्वर्ट करो, सेंटीमीटर को मिलीमीटर में करोगे तो टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। ये था हमारे पास सेंटीमीटर, तो उसके कारण जो प्रेशर में आ जाएगा चेंज हो जाएगा, मिलीमीटर में उसकी वैल्यू आ जाएगी fifty four minus x into ten torr, है ना। यही हमें समझना है। यहाँ पर हम सेंटीमीटर ऑफ एच जी या फिर मिलीमीटर ऑफ एच जी को अगर प्रेशर की यूनिट लेकर के सॉल्व करेंगे तो हमारा काम बहुत आसान हो जाता है। यहाँ पे हमारे पास प्रेशर था पी ए टी एम के बराबर, which is equal to seven sixty, seventy six centimetre of H G या फिर सेवन सिक्सटी टॉर। फिर उसके बाद यहाँ से अगर मैं एच आई ऊपर जाता हूँ तो मैं माइनस कितना कर दूंगा, seventy six minus H C M of H G, या फिर टॉर में अगर मैं लिख रहा हूँ तो वो जाएगा ten into H M M of H G, जिसे हम टॉर लिखते हैं। तो यही हमने कर दिया है, minus ten into H, H की वैल्यू ये थी तो इंटू टेन करके हमने ये लिख दिया। हमारे पास पी टू की वैल्यू इस तरीके से आ चुकी है। अब पी टू की वैल्यू आप यहाँ पे रखोगे तो देखो हमारे पास बड़ी ही आसानी से ये वाली इक्वेशन को मैं लिख सकता हूँ। अब seven sixty torr into eight C M is equal to P two की वैल्यू कितनी है, seven sixty minus five forty plus ten x.
इतने torr into x C M, और यहाँ पर आप देखोगे सी एम से सी एम कट जाता है, टॉर से टॉर कट जाता है। हमारे पास एक इक्वेशन आ जाती है seventy six into eight is equal to, यहाँ पर आप देखोगे सारे के सारे टेन भी ये ज़ीरो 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 इस तरीके से कट जाते हैं। Seventy six into eight this is equal to twenty two plus x, और एक मल्टीप्लिकेशन में हमारे पास एक्स और है। तो यहाँ पर हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाती है x square plus twenty two x minus seventy six into eight is equal to zero. यहाँ पर अब हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा। X की वैल्यू आ जाती है x is equal to minus b which is equal to minus का twenty two plus minus under root of b square यानी कि ट्वेंटी टू का square plus four into one into seventy six into eight upon two. और यहाँ पे आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये वैल्यू आती है minus twenty two plus minus fifty four upon two. और यहाँ से हमारे पास एक नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी, एक पॉजिटिव वैल्यू आएगी। Pressure can not be negative, तो यहाँ से हम पॉजिटिव वैल्यू ले लेते हैं। हमारे पास x की वैल्यू आ जाती है x is equal to sixteen, यानी कि वो सेंटीमीटर में हमने x लिया था ना, x को हमने सेंटीमीटर में लिया था, तो sixteen centimetre is our correct answer. Fluid mechanics का ये छोटा सा वीडियो, एक छोटा सा पार्ट था एक छोटे से crash course का। जी हाँ, एक महीने में, लगभग एक महीने में हमने पूरी की पूरी physics कंप्लीटली कवर कर ली है, जिसमें सभी कॉन्सेप्ट्स और बहुत सारे related previous years questions, basically जितने भी तरह के सवाल बन सकते हैं सबको कवर किया गया है। आप देख ही रहे हो किस तरह की क्वालिटी है। Link is in the description, उस कोर्स को ज़रूर देखो। अगर आपके पास समय कम है तो ये बेस्ट रिसोर्स है आपकी तैयारी के लिए, आपकी रैंक को इंप्रूव करने के लिए। साथ में आप मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। देखो तो सही, पढ़ाने के अलावा मैं क्या करता हूँ, ताकि मुझे भी फिर कमेंट करके बताना पढ़ने के अलावा आप क्या काम करते हो। All the links are in description. हम मिलेंगे अगले वीडियो में।